Hi viewers, welcome to my channel Dazzler Hair and Beauty Hub में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पे eyebrows कैसी बनानी है वो सिखाने वाले हैं। हमारी ये क्लाइंट है, ये फर्स्ट टाइम eyebrows बना रही है। ये school going girl है, तो इसने पहले कभी eyebrows नहीं बनाई, ये फर्स्ट टाइम eyebrows बनाने वाली है। eyebrows करने के लिए हम 40 नंबर का थ्रेड यूज करेंगे और टैल्कम पाउडर यूज़ करेंगे। हमेशा क्लाइंट के बैक साइड वाली eyebrows पहले करनी चाहिए, तो eyebrows का शेप मैच करने में कोई परेशानी होती नहीं है। दोनों eyebrows का शेप हम इजीली मैच कर सकते हैं। अगर क्लाइंट फर्स्ट टाइम eyebrows बना रहा है तो उसे होल्ड करने आता नहीं है, तो प्लीज़ उसे अच्छी तरह से स्किन को टाइटली होल्ड करने के लिए बताना चाहिए। अगर eyebrows ठीक है तो उसे शेप देने में काफ़ी आसानी होती है, लेकिन eyebrows थिन है तो थोड़ा सा सावधानियां बरतनी रहती है। eyebrows जहाँ पे थिन है या किसी eyebrows में गैप है तो वहाँ पे एक्स्ट्रा हेयर लीव करना ज़रूरी होता है। तो next time suppose client eyebrows करता है तो उसको हम वो शेप को हम मैच कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम जो eyebrows बनाता है उसके लिए eyebrows थोड़ा धीरे धीरे करनी चाहिए, क्योंकि उसे पता नहीं होता है कि eyebrows करते समय कैसे होल्ड करना है या कितने कितना eyebrows करने में कितना पेन होता है, उसे वो उस बात की नॉलेज नहीं होती है। तो इसीलिए फर्स्ट टाइम जो eyebrows करते हैं उसके जब हम हेयर रिमूव करते हैं eyebrows के तो वो काफ़ी धीरे धीरे करने चाहिए, तो उसे पेन भी कम हो और eyebrows करने में भी हमें काफ़ी आसानी हो। eyebrows करते समय हमेशा तीन बातें याद रखनी चाहिए। जो इनर कॉर्नर eyebrows का जो इनर कॉर्नर होता है उसका थिकनेस चेक करना चाहिए। आई बॉल के ऊपर का जो शार्पनेस है, एंगल पॉइंट का जो शार्पनेस है वो काफ़ी अच्छा है क्या नहीं वो चेक करना चाहिए। एंड then उसके बाद जो eyebrows की लेंथ है वो चेक करनी चाहिए। अगर लेंथ में बाल कम है तो उसे एक्स्ट्रा छोड़ने चाहिए, या फिर eyebrows का जो एंगल पॉइंट है उसमें सपोज़ बाल कम है तो वहाँ पे एक्स्ट्रा हेयर जो थिन हेयर होते हैं, बेबी हेयर, वो लीव करने चाहिए। और फ्रंट में सपोज़ eyebrows eyebrows ऊपर नीचे है या थिक और थिन है तो दोनों भी eyebrows का शेप बैलेंस करने के लिए वहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा हेयर जो थीन वाली eyebrows होगी वहाँ पे एक्स्ट्रा हेयर लीव करने चाहिए। उसका जो सेंटर होता है उसे क्लीन करते समय ये बात ज़रूरी ध्यान में रखें कि दोनों साइड का जो मिडल पार्ट है वो इक्वल होना चाहिए। दोनों साइड का जो eyebrows का थिकनेस है, मिडल वाला जो eyebrows का जो थिकनेस है वो सिमिलर होना चाहिए। eyebrows कभी भी ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए। तो इस बात को ध्यान में रखते ही eyebrows बनाएं। फ्रंट में खड़े होके जब हम eyebrows बनाते हैं तो जो पहली वाली eyebrows बनाई है उसी को ध्यान में रख के दूसरे eyebrows को शेप देना है। याद रखें, बिल्कुल भी eyebrows का मिडल सेंटर जो है वो ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। दोनों eyebrows का जो थिकनेस है वो सेम होना चाहिए। और सपोज़ एंगल में, eyebrows के एंगल में सपोज़ बाल कम है तो वहाँ पे लीव करने चाहिए। अगर क्लाइंट का एज ज़्यादा है और क्लाइंट की स्किन सेंसिटिव है तो क्लाइंट को हमेशा अच्छे से स्किन को टाइट होल्ड करने के लिए ही बोलना चाहिए। आ, याद रहे कि अगर स्किन लूज़ रखते हैं हम तो स्किन को कट बैठने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, स्किन कट होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। आ, किसी की स्किन काफ़ी सेंसिटिव होती है तो अगर हम नॉर्मली भी थ्रेड उस पर चलाते हैं तो काफ़ी कट्स आते हैं उसमें, तो टाइटली अगर वो क्लाइंट होल्ड करता है तो उसमें कट आते नहीं है और अच्छे से eyebrows हम कर पाते हैं। तो हमेशा वो eyebrows करते समय क्लाइंट की स्किन भी चेक कर ले कि स्किन काफ़ी सेंसिटिव है या नॉर्मल है, उसके बाद ही eyebrows करना स्टार्ट करते हैं। क्यों आपका फर्स्ट इम्प्रेशन क्लाइंट की eyebrows होती है। अगर क्लाइंट की eyebrows अच्छी बनती है तो वो बाकी की सर्विस जो होती है वो इजीली आपके पास से ले लेता है। लेकिन अगर क्लाइंट की eyebrows ख़राब हो गई तो तो वो फिर से आपके पार्लर में आएगा ही नहीं। तो याद रखें कि eyebrows करते समय सावधानियाँ बरतनी काफ़ी ज़रूरी है और क्लाइंट कभी भी हमसे नाराज़ नहीं रहे, इस बात ध्यान रख के ही eyebrows बनाए। eyebrows कंप्लीट होने के बाद क्लाइंट के चेहरे के ऊपर से पूरे बाल को ब्रश के सहायता से क्लीन कर दे और फिर क्लाइंट को eyebrows चेक करने के लिए हाथ में मिरर दे दे। अगर क्लाइंट को उस पर कोई दिक्कत होती है, कुछ प्रॉब्लम्स होती है तो सॉर्ट आउट कर ले और फिर उसके बाद मॉइस्चराइज़र लेके क्लाइंट के eyebrows के ऊपर हल्का सा मसाज दे। हमारी ये जानकारी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं अगले एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you.